नमस्कार दोस्तों 11 मार्च और 11 मार्च को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे आलोक इंडस्ट्री के लिए, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो पे PART-2 जो कंपोज किया था आलोक इंडस्ट्री का, जिसमें केयर की रेटिंग में ए प्लस ए ए प्लस की रेटिंग दी गई है आलोक इंडस्ट्री को, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इस कंपनी के लिए। और ये जो रेटिंग दी गई है केयर की रेटिंग एजेंसी के तरफ से, उस, उसी की वजह से आ, कंपनी में इन्होंने क्या देखा, जो वजहें दी गई है केयर की तरफ से, वो डिटेल्स मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ वीडियो के माध्यम से। और मैंने 3 या 4 पॉइंट आपके पास रखा था जिसमें काफ़ी ज़्यादा अप्रिसिएशन मिला मुझे, और कमेंट्स भी आए कि जी हाँ मुझे PART-2 चाहिए। और क्यों ना चाहिए, क्योंकि देखिए स्टॉक मार्केट में अगर एक भी स्टॉक को आपने एक लंबे समय के लिए ट्रैक करके रखा, मैं ये नहीं करता हूँ कि ये आलोक इंडस्ट्री का ये स्टॉक बन सकता है। एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा, देखिए जब इस पे कंट्रोवर्सीज चल रही थी, जब इस पे प्रॉब्लम था, जब ये एन सी एल टी पे थी, रिलायंस एक्वायर कर रही थी, बहुत सारे क्वेश्चंस थे, तब मैंने इसे क्लियरली होल्ड करने के लिए आपको कहा था कि ये बहुत ही अच्छा स्टॉक होगा, बनेगा, क्योंकि इस स्टॉक को शायद आप ट्रैक नहीं करते, आप कहीं ना कहीं इससे निकल जाते। बट हमने time to time videos upload करके आपके पास रखा और आपने भी हमारे वीडियो को उतना ही प्यार दिया जितना आ, मिलना चाहिए, और आपने काफ़ी ज़्यादा हमें एनर्जी दी, लाइक्स दिए, कमेंट्स दिए, जिसके वजह से हमने भी अपने चैनल पे इस पर्टिकुलर स्टॉक पे काफ़ी वीडियोस बनाए। लेकिन अभी मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि सारी कंट्रोवर्सीज ख़त्म हो चुकी हैं, एन सी एल टी से गुजर चुका है, रेजुलेशन प्लान ख़त्म हो चुका है, जो पॉइंट्स थे इसके प्रॉब्लम की वो प्रॉब्लम्स ख़त्म हो चुकी है। अब इस स्टॉक पे अगर आपको अपसाइड दिखेगा तो वो सिर्फ और सिर्फ इसके काम के लिए दिखेगा दोस्तों। तो एक चीज़ अपने दिमाग में ज़रूर रखिएगा, इसके क्वार्टरली रिजल्ट को ट्रैक करना बहुत ज़रूरी होगा, साथ ही मैनेजमेंट का डिस्कशन, मैनेजमेंट आगे क्या काम खर्च कर, कर रही है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी होगी, तभी स्टॉक इस तरह से जाएगा। वरना कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं है कि रिलायंस इंडस्ट्री ने ख़रीद लिया तो डेन नेटवर्क क्यों नहीं चल रहा, ठीक है, जी टी एल इंफ्रा क्यों नहीं चल रहा, ये सब भी वजहें हैं, कुछ वजहें हैं, बट आलोक इंडस्ट्री इन सबों से काफ़ी डिफरेंट है, इसी की वजह से इसकी रेटिंग दी गई है। और वो रेटिंग में डिस्कशन कर रहा हूँ आपको, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस पर्टिकुलर स्टॉक पे बने रहे। एक स्टॉक काफ़ी है स्टॉक मार्केट में, अगर आपको पैसा बनाना है तो एक स्टॉक में अगर आपने काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल देखा और इस स्टॉक को काफ़ी लंबे समय तक होल्ड किया, जैसा कि टाइटन पे हमारे दिग्गज राकेश झुनझुनवाला सर ने काफ़ी पैसे बनाए थे, जैसा कि आपने देखा था। उन्होंने इस चीज़ को समझ लिया था कि ये एक बहुत ही अच्छी कंपनी और बहुत ही अच्छा कामकाज कर सकती है। तो चलिए वीडियो पे अभी मैं डिस्कशन वहीं से स्टार्ट करूँगा जहाँ से पार्ट वन पे मैंने ख़त्म किया था, जहाँ पे मैंने आपको ऑपटेक एग्रीमेंट के बारे में बताया था कि रिलायंस के साथ ऑपटेक एग्रीमेंट ऑफ टेक एग्रीमेंट का बातचीत हुआ आलोक इंडस्ट्री के लिए टेक एंड पे, मतलब मान लीजिए और पैसे दीजिए, ऐसा कुछ बात है जिससे कि कंपनी का डेट कम करने में इन्हें आसानी होगी। रिलायंस इंडस्ट्री तो माल बेचेगी ही बेचेगी, अगर कोई थर्ड पार्टीज़ भी इस इनके माल को डिस्ट्रीब्यूट या बेचना चाहती है तो ये बेच सकते हैं। तो सोच के देखिए, अभी माल बिकेगा या नहीं बिकेगा ये तो टाइम बताएगा ना। आप अभी से सोचिएगा कि आलोक इंडस्ट्री क्यों नहीं चल रहा, तो ये तो काफ़ी बेवकूफ़ी वाली बात होगी। अभी यहाँ से सोचनी है एक जे एक जैसे नॉर्मल कंपनी रन करती है, नॉर्मल स्टॉक्स अपसाइड पे जाता वैसे जाएगा। अब आलोक इंडस्ट्री रिलायंस इंडस्ट्री के नाम से सिर्फ नहीं चलेगा, नाम से चलने का टाइम ख़त्म हो चुका, अब काम से चलने का टाइम आ चुका है आलोक इंडस्ट्री का। इसीलिए यहाँ पे एक पॉइंट्स मैं प्रेजेंट करूँगा, ऑपरेशनल ऑपरेशनल के बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया गया है। देखिए, with the acquisition of integrated textile manufacturing facilities like AIL, that is Alok Industry, Alok Industry Limited, और Reliance will able to combine its own textile business with that of AIL। ठीक है, इनका जो पहले का बिजनेस है ना रिलायंस का, वो इनके साथ कंबाइन कर सकते हैं टेक्सटाइल बिजनेस के साथ। ठीक है, और इस इसमें कैसे कंबाइन करेंगे तो देखिए, इनके पास जो पेट्रोकेमिकल बिजनेस में काफ़ी सारे चीज़ें हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देखिए, its petrochemical products like P T A purified terephthalic acid and monoethylene glycol, ये दो ऐसी चीज़ है जिसे ये डोमेस्टिक मार्केट पे इनके थ्रू सेल कर सकती है। Since A I L is also into garmenting, there is a direct. ठीक है, यहाँ पे देखिए और भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो रिलायंस इंडस्ट्री का कामकाज है, इनका ऑपरेशन जो होगा उसके लिए रिलायंस इंडस्ट्री के पास ऑलरेडी ये दो प्रोडक्ट मौजूद है। आपने देखा होगा रिलायंस पेट्रोकेमिकल के बिजनेस पे है तो ये, और दूसरा मिथाइल ग्लाइकोलिन। ठीक है, रिटेल्स वेंचर रिलायंस इंडस्ट्री के साथ रिलायंस का रिटेल वेंचर एक अलग कंपनी जिसकी subsidiary 100% subsidiary Reliance industry के पास है। Textile product manufacturing by AIL will marketed through the Reliance retail fashion and lifestyle segment. ठीक है, तो यहाँ से भी इस प्रोडक्ट को सेल किया जाएगा जिससे कि कंपनी को प्रॉफिट होने की बहुत ज़्यादा संभावना है।
देखिए वीडियो काफ़ी लंबा ना हो इसीलिए मैं सोचता हूँ कि इसे पार्ट बाई बनाने के लिए काफ़ी बोरिंग ऐसा ना लगे, इसीलिए यहाँ पे देखिए एसिड रॉ मटेरियल्स एबिलिटी, यहाँ पे रॉ मटेरियल की एबिलिटी कैसी होगी ए I L के लिए। देखिए for A I L polyester yarn operation and P T A and M E G, जो कि मैंने अभी पहले ऊपर के पैराग्राफ में आपको बताया, ये दो प्रोडक्ट रिलायंस के पास ऑलरेडी मौजूद हैं। Are the major raw materials that are required in the manufacturing of a various grades of polyester yarn. ये दो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। PET जिसका बारे में डिटेल्स आपको बताया रहे, एम ई जी मिथाइल ग्लाइकोलिन, और दूसरा है आपका प्यूरिफाइड टेरिफेटिक एसिड, और ये दोनों रिलायंस के पास ऑलरेडी मौजूद है because of their petrochemical business. तो आप समझ लीजिए कि रॉ मटेरियल इनको घर पे ही मिलेगा, तो कंपनी जो मैन्युफैक्चरिंग करेगी उसका कॉस्ट कितना कम होगा और वो कितना कॉम्पिटिटिव मार्केट पे जाके वो फाइट कर सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्री। इसीलिए कहता हूँ रिलायंस इंडस्ट्री के पास काफ़ी ज़्यादा मैनेजमेंट तगड़ी है, उनके पास बिजनेस को रन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कैपेबिलिटी है। और ये ए प्लस की रेटिंग सिर्फ केयर आलोक इंडस्ट्री को देख के नहीं दी गई है, सारी चीज़ें यहाँ डिटेल्स है। यहाँ देखिए these components are the major constituents of the real materials cost and will be supplied in, uh, entirely by the Reliance since these are the produced by the Reliance Petrochemical Division. This will ensure, uh, uninterrupted ability of a major raw materials of AIL. Moreover, Reliance would also extend its assistance to the expertise in the procuring other raw material. ठीक है, इसके साथ साथ और भी रॉ मटेरियल है, लेकिन काफ़ी हद तक ये जो दो रॉ मटेरियल है इन्हें रिलायंस इंडस्ट्री के पास से ही मिल जाएगा, तो काफ़ी सस्ता होगा। ठीक है, integrated presence across the textile value chain in the cotton as well as the polyester segment. देखिए A I L has a presence across the entire textile value chain, that is from the fibre fashions involving cotton spinning, polyester yarn, apparel fabric और होम टेक्सटाइल एंड गारमेंट्स। ठीक है, over the years through the continuous backward forward integration and capacity expansion, A I L has stabilized itself of the one of the largest integrated players in the textile business. आप समझ नहीं सकते हैं कि ये टेक्सटाइल की कितनी बड़ी कंपनी है, ये आप अभी नहीं समझेंगे। अगर ये कंपनी ठीक ठाक से रन हुई तो आप सोच नहीं सकते हैं कि ये कहाँ तक जा सकती है बिकॉज ऑफ देयर क्वालिटी. और ये जो टेक्सटाइल का ये लार्जेस्ट प्लेयर है और था, बट कंपनी के मैनेजमेंट और कंपनी बहुत ज़्यादा कर्ज पर डूबने के वजह से कंपनी ख़त्म हुई है और वगैरह वगैरह जो भी हो। ठीक है, तो यहाँ तो थी ये वाली बात, और एक और पॉइंट्स में डिस्कशन करूँगा। देखिए यहाँ पे जो की रेटिंग की वीकनेस दी गई है, ये भी वीकनेस जो दिया गया ना, ये भी इस कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव साइन है। यहाँ पे मैं शॉर्टकट आपको बताता हूँ। देखिए कंप-, कंपनी का जो वर्किंग कैपिटल फंड हो या प्लांट्स की जो ऑपरेटिंग ऑपरेशंस जो हो रहे हैं वो काफ़ी लोअर कैपेसिटी यूटिलाइज हो रही है thirty percent. In the same is expected to improve an account in the fashions of the funds proposed capital expenditures and ramp up operations. Reliance strong projections, implementation skills, efficiency in और ये जो raw materials marketing support of Reliance अभी सिर्फ 30% का यूटिलाइजेशन हो रहा है, तो ये आगे चल के काफ़ी बढ़ने वाला है, डेफिनेटली बढ़ेगा और बढ़ने के बाद कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर सेल्स उसी हिसाब से होने लगी तो काफ़ी कंपनी को काफ़ी प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट होने से ईपीएस का आपको पता है कि अर्निंग पर शेयर्स इनके बढ़ जाएंगे, पीई बढ़ जाएगी और जब पी और ईपीएस बढ़ेगा तो कंपनी का प्राइस तो डेफिनेटली बढ़ना है, फिर कोई भी इसे रोक नहीं सकता दोस्तों। तो ये सभी चीज़ें ट्रैक कीजिएगा तभी आलोक इंडस्ट्री पे बनिएगा। और अगर आप इसे ट्रैक नहीं कर पाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं और बिंदास होके रहें। जो भी अपडेट्स आएंगे वो अपडेट्स मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ना कि स्टॉक को बाइंग करने की सलाह। और ये ऐसा हो जाएगा सौ रुपये तक चला जाएगा, दो सौ रुपये तक पहुंच जाएगा, ऐसी कोई बातें नहीं है। अब इसका रिजल्ट मायने रखेगा, इसका काम मायने रखेगा इस स्टॉक को आगे ले जाने के लिए। तो चलिए PART-2 पे इतना ही, पार्ट थर्ड के लिए वेट करें। और जो हमारे चैनल पे न्यू विजिट कर रहे हैं वो हमारे PART-1 को भी जाके देखें, वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा लिंक आपको, या फिर चैनल पे जाके सर्च करके देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, इसमें अभी और भी काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स मौजूद है जो कि एक एक करके मैं आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, इंतज़ार कीजिए पार्ट थर्ड के लिए। मैं तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.